पाँचमे पारे से कुछ पहले, चोधे पारे से मुहरमात का बयान है याने आदमी किन-किन अवरतों से शादी नहीं कर सकता चेक मसला बताईए एक अवरत जिसका शोहर मर गया है, वो और उसकी एक जवान बेटी है दोनों आती हैं एक ऐसे आदमी के पास जिसकी बीवी मर गई है और जिसके बेटे की शादी नहीं हुई तो क्या ये आदमी उस अवरत से और लड़का उस लड़की से शादी कर सकता है याने लड़का अगर शादी कर ले बेटी से तो बाप भी होगा और ससूर भी होगा कैसी शादी जाएज है कर सकता है जी कर सकता है बाप जो है ससूर बद सकता है सबाब कैसे इसकरी कसे वह यह मा है और उसकी सगी बेटी और एक बाप है उसका सगा बेटा है अब बाप मा से शादी कर लेता है उस लड़की और लड़का उस लड़की से शादी कर लेता है जो उस अवरत की सगी बेटी है तो बाप इस लड़के का ससुर हुआ तो ये शादी जायज है जायज है यहां तक के अगर बाप को वो लड़की पसंद आ जायए तो लड़की से ये कर ले और लड़का मा से कर ले ये जायज है मसला मलूम गया वल्मुहसनात मिनन निसाई और वो औरते हराम है जिनकी शादी हो गई जिस औरत का शोहर मौजूद हो उस औरत से शादी करना हराम है बाद लोगों को देखा गया है कि बीबी किसी की है और उसको लेकर भाग जाते है वो औरत अपने शोहर को छोड़ करके किसी को लेकर भाग जाते है तो जो औरत शोहर वाली हो क्या उस से निकाह किया जा सकता है नहीं और लेडि वो निकाह में है इस से पता यह चला कि एक और अउरत से कई मर्द शादी नहीं कर सकते यह दुखता मर्ण वल्मुहसना तुमिलन निसा जिस अउरत की शादी हो गई हो इसका शोहर हो तो उस औरत से शादी करना हराम है पता ये चला कि एक औरत से कई मर्द शादी नहीं कर सकते ये एतिराज होता है कि एक मर्द ज्यादा से ज्यादा चार औरतों से अगर शादी कर सकता है तो औरत को क्यों नहीं इजाज़त दी जाती कि औरत की चार मर्दों से शादी कर सके जवाब उसका इस आयत करीमा में मौजूद है वल्मुसना तु मिनन्मिसा जिस औरत की शादी किसी आदमी से हो गई हो कोई आदम से शादी नहीं कर सकता ये नकली दलिल है कि औरत एक मर्द से जाइद मर्द से शादी नहीं कर सकती और इसकी एक और वज्जे है और एक और सबब है कि औरत को इजाज़त नहीं है कि एक से ज्यादा मर्द से शादी करे क्यूंकि उसमें नस्ब मालूम नहीं होगा और अकर नस्ब मालूम नहीं होगा तो फिर हुगूक और फराइस की जिम्मेदारी किसके उपर होगी मसला चार आदमियों ने एक औरसे शादी कर लिए एक बच्चा पैदा होता है बच्चा किसका है पता नहीं अब जब मालूम नहीं कि बच्चा किसका है तो हुकुक औ फराइस की जिम्मेदारी इन चार मर्दों में से किसके उपर डाली जाए इस वज़े से दुनिया में भी एक औरत चार मर्दों से शादी नहीं कर सकती और जन्नत में भी एक औरत चार मर्दों से शादी नहीं कर सकती वहां भी ऐसा ही है इसलिए कि वहां भी बच्चे पैदा होंगे वहां भी अगर एक औरत को इजाज़त दे दी जाए कि चार मर्दों से शादी करे तो वहां बच्चे होंगे तो किसका बच्चा माना जाए और वहां तो ऐसा मर्द दे दिया जाएगा कि औरत किसी दूसरे मर्द के बारे में सोच भी नहीं सकती वो जन्नत हूँ दुनिया नहीं है दुनिया में जब इजाज़त नहीं है तो जन्नत में इजाज़त के कोई सवाल ही नहीं है तो पता ये चला है कि जो औरत शादी शुदा हो उससे शादी करना हराम है उसके बाद कहा गया है वहिल्लकुमा वरा अदालिक। इसके इलावा जितनी औरते हैं सबसे तुम शादी कर सकते हैं तुम्हारे लिए हला लिए ये जितनी औरतें बयान की गई हैं जो महर्मात के दारे में आती हैं इनके इलावा जितनी ओरत मैं सब टुम्हारे लिए हलाए है, यहां तक कि हमारे यहां, चाची से भी शादी जाए है जी, चचा अगर मर जाए, तो वतीजा चची से शादी कर सकता। हमारे चची से शादी जाए है, इसलिए कि वो ही दाल कुम मावरा आदाली तुम के दाएरे में आदियों